लो गाइज वेलकम बैक तो मैं यूटूब चानल मेरा नाम है नितिन तो आज हम जा रहे हैं हेविन की मैडिसंस लेने तो आज का व्लॉग हमारी सरिफ टॉक शॉप पे जाके और हम आपको दिखाएंगे कहां पे हैं कहां से हम यहते हैं मैडिसंस अगहरा हैं की इसका प्रवलोग उससे पहले में आपको हैंवेन से मिलवाना चाहते हूं अगहरा है नहीं तो बनाएब चलते हैं अच द्वाग स्टार्ट करते हैं है तो भाई मैं आचुका हूं दॉग शॉप पे आपको मिलवाते हैं शॉप दिखाते हैं एक हैंगे आईए तो यह है हमारे dog shop के owner आप बताइए अंकल दी कि आपका नाम और एड्रेस और यह आप मेरी shop है Pets Friend के नाम से Depends Only Friber Market जंग पुर अजाइड में है और shop no. 262 तो हम लोग सारा dog का अपना snacks, food, dress, grooming, सब कुछ है हमारे पास तो यह बहुत अच्छी चीज है कि अंकल ने मुझे अभी मैंने लिया यह product ठीक है यह है यह है stick यह dog के ठीक है और यह बहुत अच्छे rate पे दिया 100 rupees में भाई ठीक है half kg और यह medicines लिये lotions और यह dog के लिए बरतन जो खाने भीने का होता है ठीक है तो यह shop देख सकते हैं आप आज का अच्छे प्राइस पर अच्छी कॉलिटी पर प्रोडक्ट लो अच्छे प्रोड़क्ट लेकर आँ वह आपसे शेर करना चाहता हूं तो मैं अभी दिखाता हूं आपको चार पच्छी लेकर आँ ज्यादा नहीं लेकर आया विकास में पर चेंज भी गरवानी थी इसकी जो बेल्ट थी ठीक है कि फॉर फिफ्टी ठीक है तो फॉर फिफ्टी यह मुझे पढ़िए थी नैंटी वेस्ट प्राइज मुझे बहुत अच्छा लगा वहां जाकर एंड इसमें जो मुझे प्राइज मिला हंड्रेड रुपीज की वाई आफ केजी बहुत प्यारी यह मज़ा आ रहा तो इसको हैविन को देता रहा है एंड इसकी जो यह है यह है एंटी फंगल एंटी बैक्टीरिया की लोशन लोशन जो है वह मैं लेकिया था इसको वन सिस्टी का और यह वन नाइ इसिक्स इसिक्स है भाई यह है 150 की और यह मुझे पढ़ती है 120 110 तो आप यह यूज भी कर सकते हो और यह यह दोनु है ठीक है मैं आपको देता हूं उसकी पोटोस अगर आपको दिखा दू हो साइड में आ रही होंगी ठीक है इसका शेंपू है वह यूज करता हूं यह वा ठीक है तो और यह थोड़ी बहुत चैन वेगर लेकर आता सब्सक्राइब करवाने बस यह में को पूरी पढ़िए टोटल दोनों चीज़ें कि यह पूरी टोटल है 500 की तो आज का जो मोटी था हूं बेसिकली सरी इसी चीज पे अच्छे प्राइस पे और अच्छी कॉलिट अच्छा पास्ट का अगर अच्छी लगी हो यह वीडियो तो यह लाइक कर देना कमेंट कर देना शेयर कर देना और वहां जाके फॉलो करो मुझसे बात करो